Welcome to SSC maker. आज है 12 फरवरी 2021 और 12 फरवरी से Current Affairs के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में मैं क्वेश्चन भी पूछूंगी जिसका आंसर आप लोग को कहाँ पर, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। I hope सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि भाई जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी पूरी टीम ने एक स्पेशल E-book को लॉन्च किया है जिसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें साइंस की तो साइंस के इसमें 20 सेट दिए हुए हैं। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस के भी 20 सेट है। जीएस वन लाइनर की बात करें तो जीएस वन लाइनर के 25 सेट दिए हुए हैं। Maths और रीजनिंग की बात करें तो भाई Maths और रीजनिंग के 110 और 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट, साथ में मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन दिए हुए हैं। Maths और रीजनिंग को बहुत अच्छे तरीके से स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया हुआ है, इसलिए आप लोग को समझने में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर बाय हम लोग बात करें बाय कैसे करना है आप लोग को इस E-book को, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग डायरेक्टली इसको बाय कर सकते हैं। अगर बात करें हम लोग इसके प्राइस की तो इसका प्राइस क्या है, फोर्टी नाइन रुपीज़। बहुत नॉमिनल इसका प्राइस है। इसको ईजीली बहुत कोई भी स्टूडेंट इसको बाय कर सकता है। I hope सब लोग ज़्यादा से ज़्यादा बाय करेंगे और सीरियसली गाइस ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है आप सभी के एग्जाम्स के लिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नालंदा इंस्टीट्यूट ऑफ दलाई लामा की स्थापना कहाँ की जाएगी। तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, बोध गया। बोध गया इसका करेक्ट आंसर है। अगर यहाँ पर बात करें बिहार में राज्य कैबिनेट के विस्तार के बाद मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई जिसमें कई अहम निर्णय लिए गए। ठीक है, उनमें से एक निर्णय ये भी था कि भैया बोध गया अंचल में 30 एकड़ जमीन पर global learning centre Nalanda institute of Dalai Lama की स्थापना की जानी है। ये आप देख पा रहे हैं, मिल भी लिए दलाई लामा जी से। ठीक है, तो अगर यहाँ पर हम लोग बात करें कैबिनेट की इस बैठक में इस 30 एकड़ जमीन को 99 वर्षों की लीज पर देने का प्रस्ताव, इसको भी मंजूरी दी गई है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है, इसका करेक्ट आंसर बन जाता है आप लोग का बोध गया। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। लेकिन उससे पहले आज के वीडियो के लाइक का टारगेट की अगर हम लोग बात करें तो आज के वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है, 2000 प्लस लाइक्स। I hope ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करने का ट्राई करेंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मध्य प्रदेश कैबिनेट ने आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर निम्न में से क्या रखने का निर्णय लिया। तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है, जनजातीय कल्याण विभाग। एक मिनट, हाँ सॉरी, इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर बन जाता है जनजातीय कार्य विभाग। ठीक है, आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर जनजातीय कार्य विभाग करने का निर्णय लिया गया। हाल फिलहाल में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। उन्होंने उनकी अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई जिसके अंदर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण फैसले भी लिए गए। ठीक है, तो उसी में ये फैसला लिया गया कि भैया आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर अब रख दिया जाएगा क्या? जनजातीय कार्य विभाग। ठीक है, और इस बैठक में बनी मध्यम सिंचाई परियोजना के लिए तिरानवे करोड़ पिछहत्तर लाख की स्वीकृति भी मिली। इस परियोजना से तीन हजार पचास हेक्टेयर भूमि की सिंचाई हो पाएगी, जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, यहाँ पर बात करें मध्य प्रदेश में फसलों का नुकसान होने पर किसानों को कम से कम पाँच हज़ार का मुआवजा देने का भी निर्णय लिया गया। तो किसानों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल ये न्यूज़ है। इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? बी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। मध्य प्रदेश की लोकेशन आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसीलिए कोई भी स्टेट आता है तो उसकी लोकेशन की चीज़ मैं आपको दिखाना ज़रूरी समझती हूँ कि भाई अगर आपको लोकेशन पता है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता भी है तो बहुत ईजी हो जाते हैं आप लोगों के चांसेस, बहुत ज़्यादा हो जाते हैं आप लोगों के उस क्वेश्चन को करेक्ट करने के चांसेस। क्योंकि कई बार पूछ लेता है बाउंड्री से रिलेटेड, लैंडलॉक स्टेट पूछ लेता है, लैंडलॉक कंट्री से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है, तो उन सब वजह से मैं लोकेशन दिखा देती हूँ। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है, इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर बन जाता है जनजातीय कार्य विभाग। लोकेशन हम लोगों ने देख ली। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश के किस शहर में मंथन 2021 का आयोजन किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है भोपाल। भोपाल इसका करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश के बिल्कुल बीचों बीच है भोपाल। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें मार्च के महीने में दो दिवसीय मंथन 2021 का आयोजन कहाँ पर? भोपाल में किया जाएगा। ये नाम आपको याद होना चाहिए भैया, मंथन 2021। ठीक है, अगर यहाँ पर हम लोग बात करें इसके ऑब्जेक्टिव की, इसके उद्देश्य की, इसके मकसद की, इसके एम की, तो क्या कहता है? राज्य को मेडिकल एजुकेशन और स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाना है। ठीक है, इसमें UNICEF, W H O, World Bank जैसी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के प्रतिनिधि के साथ साथ चिकित्सा क्षेत्र से जुड़े उच्च अधिकारी, वार्ड बॉय, सुरक्षाकर्मी, साथ में प्राइवेट संस्था के प्रतिनिधि और विषय विशेषज्ञ भी शामिल होंगे। ठीक है, तो आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? यूनेस्को की फुल फॉर्म आप लोगों को लिखनी है कहाँ पर? कमेंट बॉक्स में। एब्रीविएशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टाइप के, तो आपको ये पता होना चाहिए कि what is the what is the full form of UNESCO. ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। आई होप सब लोग लिखेंगे। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। फोर्थ क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो फोर्थ क्वेश्चन के कहता है मध्य प्रदेश सरकार ने कब तक राज्य में जल क्रांति लाने का लक्ष्य रखा? तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग बात करें तो इसका करेक्ट आंसर है 2023।
जी हाँ, 2023 इसका करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश की कैबिनेट की बैठक में जल जीवन मिशन पर प्रस्तुतिकरण भी किया गया। जैसे कि मैंने बताया कि भाई बैठक हुई है अभी, तो उसमें सारी चीज़ें को प्रस्ताव रखे गए, जिस जिसको पास किया गया वो न्यूज़ बन जाती है, ठीक है। तो अपार्ट फ्रॉम दिस अगर हम लोग यहाँ पर बात करें जल जीवन मिशन के प्रस्तुतिकरण के बाद मंत्रीगण को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री कौन, श्री शिवराज सिंह चौहान जी, उन्होंने राज्य में 2023 तक जल क्रांति लाने की भी घोषणा कर दी, ठीक है। राज्य के प्रत्येक ग्रामीण परिवार को वर्ष 2023 तक घरेलू नल कलेक्शन उपलब्ध कराने का भी लक्ष्य रखा गया। साथ में इससे राज्य के लोगों को हैंडपंप से मुक्ति मिल सकेगी। इसके साथ ही स्वच्छ पेयजल से स्वास्थ्य की स्थिति में भी सुधार किया जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है 2023। चलिए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो क्वेश्चन क्या कहता है, हड़ौती, हाँ सॉरी हाड़ौती, हाड़ौती के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी पुस्तक, ये एक पुस्तक है, ठीक है। इसके लेखक कौन है? लेखक की अगर हम लोग बात करें तो डॉक्टर, डॉक्टर सज्जन पोसवाल, ठीक है, डॉक्टर सज्जन पोसवाल इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन ये इमेज इनकी नहीं है, ये इमेज किनकी है मैं बता देती हूँ आप लोगों को। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन, अशोक गहलोत जी। ये इमेज है अशोक गहलोत जी की, जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री। क्यों लगाई है ये इमेज मैं बता देती हूँ। इस पुस्तक का विमोचन किसके द्वारा किया गया? विमोचन किया गया भैया अशोक गहलोत जी के द्वारा, जो कि राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। और इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो कौन है? वो हैं डॉक्टर सज्जन पोसवाल। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भैया इन, इस पुस्तक के लेखक कौन है और इस पुस्तक का विमोचन किनके द्वारा किया गया, ठीक है। अगर हम लोग बात करें, यह पुस्तक राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकेडमी द्वारा प्रकाशित की गई है। पूछा जा सकता है कि भैया कौन से प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित की गई है, ये भी पूछा जाता है कई बार। और इस अकेडमी की ओर से स्वतंत्रता के अमर पुरोधा श्रृंखला के तहत प्रकाशित यह पहली पुस्तक है। क्योंकि ये पहली पुस्तक है इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, सी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो फाइनेंशियल टाइम्स की ग्लोबल एमबीए रैंकिंग्स 2021 में टॉप 100 में भारत के कितने कॉलेजेस शामिल हैं? तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है 5। न्यूज़पेपर की कटिंग आप लोग डायरेक्टली देख पा रहे हैं, दैनिक भास्कर की है। भैया अगर हम यहाँ पर बात करें, हाल फिलहाल में जारी की गई फाइनेंशियल टाइम्स की ग्लोबल एमबीए रैंकिंग 2021, उसमें टॉप 100 में भारत के कितने कॉलेज शामिल हैं? 5 कॉलेज हमारे भारत के, हमारे प्यारे से भारत के इंक्लूड हैं। कौन कौन से हैं मैं बता दूं। इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस कौन से नंबर पर है? 23वें नंबर पर है। आई I am Bangalore का जो है वो 35वीं रैंकिंग उसको मिली है, ठीक है। आई I am Kolkata जो है उसको 44वीं रैंकिंग मिली है। आई I am Ahmedabad जो है उसको 48 रैंकिंग मिली है।
और आईआईएम इंदौर जो है उसको चौरानवे नंबर की रैंकिंग मिली है। साथ में हम लोग अगर बात करें तो इस रैंकिंग में पहले, दूसरे और तीसरे पायदान पर क्रमशः इंसीड लंदन बिजनेस स्कूल और यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो है। फर्स्ट नंबर पर कौन है? इंसीड है। सेकंड नंबर पर कौन है? लंदन बिजनेस स्कूल है। और थर्ड नंबर पर कौन है? यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो है। हमें फर्स्ट टॉप थ्री पता होने चाहिए, कोई भी रैंकिंग आती है, ठीक है। और क्या पता होना चाहिए, हमारे इंडिया की पोजीशन क्या है। अगर इंडिया में किसी स्टेट को कुछ अच्छा दर्जा मिला तो उस स्टेट के बारे में पता होना चाहिए। इसमें कॉलेजेस की लिस्ट है तो कॉलेजेस के बारे में हमें पता होना जरूरी है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है बी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है भाई? World pulses day, world pulses day कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाया जाता है? अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो 10 फरवरी। जी हाँ, 10 फरवरी को वर्ल्ड पल्सेस डे हर साल मनाया जाता है, ठीक है। इसके मकसद की अगर हम लोग बात करें तो इसका मकसद क्या है? इसका मकसद है लाभ, दालों के लाभ एवं सस्टेनेबल फूड सिस्टम में दालों के योगदानों के बारे में जागरूकता फैलाना। मतलब कोई भी डे, ये मैं बहुत बार बता चुकी हूँ आप लोगों को कि भाई कोई भी डे होता है, ठीक है, उसका बेसिक रीज़न क्या होता है, उससे रिलेटेड जो भी आ, मतलब अवेयरनेस होती है, जो भी जागरूकता टाइप की चीज़ होती है, उनको स्प्रेड करना, ठीक है। तो इसी वजह से इसके महत्व को, ठीक है, फूड सस्टेनेबल फूड सिस्टम के दालों, आ, मतलब सस्टेनेबल सस्टेनेबल फूड सिस्टम में जो दालों का महत्व होता है उसके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। थीम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है, बहुत इजी क्वेश्चन मैं पूछ रही हूँ, थीम बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आप लोगों का, प्रतिष्ठित व्यक्ति थॉमस जयराज जी का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो वो एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। ये इमेज आप इनकी देख पा रहे हैं। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें इनकी उम्र की तो चौंसठ वर्ष, 64 इयर्स इनकी एज थी जिस उम्र में इनका निधन हो गया, ठीक है। वह एक प्रख्यात बाल अधिकार कार्यकर्ता मतलब चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट थे, ठीक है। और सीसीआरडी यानी कि centre for child rights and development के संस्थापक भी वो रह चुके हैं, ठीक है, संस्थापक भी हैं, साथ में निदेशक भी वो थे। वह तमिलनाडु एवं राष्ट्रीय स्तर पर बच्चों के अधिकारों के लिए चलाए जाने वाले कई अभियानों में अग्रणी थे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है सामाजिक कार्य। चलिए देखते हैं क्विक रिवीजन। हाँ भाई, कल के वीडियो में मैं कराना भूल गई थी, I am sorry. आज के वीडियो में मैंने करा दिया क्विक रिवीजन, तो आप लोग परेशान मत होइएगा। कमेंट बॉक्स में बहुत सारे बच्चों के कमेंट आए थे इसलिए मैंने बता दिया।
देखते हैं 11 फरवरी का क्विक रिवीजन। सबसे पहले मैं बता दूं, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन टेरी टेरी के द्वारा किया गया। टेरी की फुल फॉर्म मैंने कल बताई थी आप लोगों को, कहाँ पे कमेंट बॉक्स में लिखनी है, वीडियो को पॉज करके फटाफट से लिख दो, ठीक है। नेक्स्ट स्टेट, नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, शहतूत बांध कहाँ पर? काबुल नदी पर बनाना जाना है और ये कहाँ पर बनेगा? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के साथ इंडिया का एक समझौता हुआ है तो इसीलिए ये इम्पोर्टेंट बन जाता है। भारत का सबसे बड़ा भित्ति चित्र चेन्नई में बनाया गया। साथ में एस्ट्रो मोहन ने फोटोग्राफिक सोसाइटी ऑफ अमेरिका का गोल्ड अवार्ड भी जीता। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, आइंस्टीनियम तत्व की खोज उन्नीस सौ बावन में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ बावन में की गई थी। अगर बात करें कोविड उन्नीस वॉरियर्स मेमोरियल बनाने की घोषणा कहाँ पर? उड़ीसा में की गई थी। ब्रुकनेशिया, हाँ सॉरी ब्रुकेशिया नाना क्या है? तो ये एक गिरगिट है, ठीक है। साथ में बात करें पोबीतोरा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? आसाम में ये स्थित है। वन लाइनर के फॉर्म में हमने कल के वीडियो को पूरा अच्छे से रिवीजन कर लिया। अगर बात करें कल के प्रश्न की, तो कल का प्रश्न था क्या? डोजी कॉइन या फिर डॉगी कॉइन, जो भी आपको प्रोनाउंस करना है कर लो भैया, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है crypto currency. It's a type of crypto currency, ये एक, एक, एक प्रकार की क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है डी। बहुत सारे बच्चों ने इसका करेक्ट आंसर लिखा था, मैं उन सभी का थैंक्स करना चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ आज भी सभी बच्चे करेक्ट आंसर लिखेंगे। आज के प्रश्न की अगर अपन लोग बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय मसाला संगोष्ठी का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है। आई होप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। और हाँ, वीडियो के लाइक का टारगेट अचीव करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो के लाइक के टारगेट की अगर अपन लोग बात करें तो 2000 प्लस लाइक्स, आई होप ये टारगेट भी सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। और अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी बच्चे वीडियो का लाभ उठा पाएँ। और अगर आप अभी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, उसके बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पर मिलते जाएं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video. Have a good day. Bye bye.